अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज जो हम टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं वो है हमारा यूनिट नंबर फोर का टॉपिक नंबर टू, और उसके अंदर हम देखेंगे कि जब हम बच्चों के साथ किताबों को बाआवाज़ बुलंद पढ़ रहे होते हैं तो जो हमारा Content-Area Instruction है उससे रिलेटेड किताबों को अगर हम बाआवाज़ बुलंद पढ़ें तो बच्चों पे क्या इफ़ेक्ट आता है। Content-Area Instruction में क्या कौन सी किताबें आती हैं जो आपकी टेक्स्ट बुक्स हैं। स्पेशली हमारे पास प्री स्कूल में तो टेक्स्ट बुक्स मौजूद नहीं होती, आ, लेकिन जब हम मेन स्ट्रीम स्कूलिंग में जाते हैं ग्रेड वन से तो हमारे यहाँ टेक्स्ट बुक्स डेफिनेटली मौजूद होती हैं और हमारे पास वैरायटी ऑफ सब्जेक्ट हैं जिनकी हम किताबें बच्चों को पढ़ के सुना भी सकते हैं। हम सब इस चीज़ को एक्सपीरियंस कर चुके हैं being as a student and as a teacher कि classroom में आप पहले टीचर रीड आउट करता है और फिर बच्चे खुद उसको रीड आउट करके सुनाते हैं, मुख्तलिफ पैराग्राफ पढ़ते हैं जिससे उनकी फ्लुएंसी डेवलप होती है और उनको अंडरस्टैंडिंग होती है कि इसे प्रॉपरली कैसे पढ़ना है। इंस्ट्रक्शन के अंदर जब हम Content-Area से टॉपिक्स लेते हैं और उसे बाआवाज़ बुलंद पढ़ते हैं तो उसका बड़ा पॉजिटिव इफेक्ट होता है बच्चों के ऊपर। इसके अंदर आप कोई भी सब्जेक्ट ले सकते हैं, डेफिनेटली हर सब्जेक्ट में कंटेंट मौजूद है, टेक्स्ट मौजूद है, चाहे वो साइंस का है, सोशल स्टडीज़ का है, हिस्ट्री का है, तो आप हर सब्जेक्ट के अंदर Read-Aloud कर सकते हैं। स्पेशली जो चीज़ें बच्चे डायरेक्टली एक्सपीरियंस नहीं कर सकते, मिसाल के तौर पे अब मैंने आपको पिछले मॉड्यूल में एक एग्जांपल दी थी कि अगर आप लाहौर में रहते हैं, पंजाब में रहते हैं तो आप समुंदर को नहीं देख सकते, या आप सिंध के या पहाड़ी इलाकों के जानवरों के बारे में कम जान सकते हैं, या बर्फ़बारी के बारे में कम जान सकते हैं। जो पहाड़ों पे रहते हैं उन्हें सहरा के बारे में थोड़ा जो है इंफॉर्मेशन डायरेक्ट एक्सपीरियंस के तौर पे नहीं है। हम उन किताबों के थ्रू ये तमाम चीज़ें बच्चों को एक्सपीरियंस करा सकते हैं, बाकायदा पढ़ा सकते हैं, पढ़ के सुना सकते हैं और बच्चे उनको खुद पढ़ सकते हैं और वो इंटरेस्टिंग किस्म के फैक्ट्स एंड फिगर जो हैं वो जान सकते हैं। अच्छा, ये चीज़ें तो साइंस की हो गई। सोशल स्टडीज़ के अंदर और आपकी हिस्ट्री के अंदर बहुत से ऐसी चीज़ें हैं जो कि हम डायरेक्ट एक्सपीरियंस अब नहीं कर सकते, जो तारीख़ का हिस्सा हैं या वो हमारे किसी आने वाले मुस्तकबिल के बारे में प्रोडिक्शंस थी। तो बच्चे जब इन चीज़ों को पढ़ते हैं और हम उन्हें अपॉर्चुनिटी देते हैं और ऐसी किताबें और इन्फॉर्मेशन लाते हैं और बाआवाज़ बुलंद पढ़ते हैं तो definitely they get opportunity to know all of these facts and figure across the curriculum. जैसे जैसे बच्चों का नॉलेज बिल्डिंग होती जाती है सब्जेक्ट के बारे में, कंटेंट के बारे में, आ, वैसे वैसे वो अपना जो आप कंटेंट उन्हें पढ़ा रहे हैं वो उनको समझ आना और बेहतर तरीके से समझ आना शुरू हो जाता है, उनको समझना आसान हो जाता है।
इसके लिए क्या चीज़ ज़रूरी है? इसके लिए ज़रूरी है कि अगर टीचर कोई इंटरेस्टिंग किताब या कोई इंटरेस्टिंग फैक्ट्स एंड फिगर या जॉर्गन्स या कॉन्सेप्ट बच्चों को इंट्रोड्यूस कराना चाह रहा है, तो उससे रिलेटेड जो सीरीज़ है ना किताब की, अब वो बच्चों को वन बाय वन इंट्रोड्यूस करवाई जाए। इसका मतलब ये हुआ कि जब किताबें चूज़ करने जा रहे हैं, या तो थ्योरेटिकली या थीमेटिकली इंटरकनेक्टेड हों, एक जैसी हों। ज़ाहिर है बच्चे जब पहली किताबें पढ़ेंगे तो उनका नॉलेज बेस बन जाएगा, उन्हें उस चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, वोकेबलरी डेवलप हो जाएगी। तो जब बच्चे उसकी डिफ़िकल्ट लेवल की किताब पढ़ेंगे तो उन्हें वो किताब, उसका कंटेंट समझ आना शुरू हो जाएगा, वो बेहतर तरीके से समझ सकेंगे। सो, जब हम एज अ टीचर किताबें बच्चों के लिए चूज़ कर रहे होते हैं, it is important, it is good कि आप लिंक्ड टेक्स्ट चूज़ करें। आ, ऐसी पाँच छः आठ कहानी सीरीज़ में ज़रूर लें जो एक ही थीम के ऊपर या एक ही कॉन्सेप्ट या एक ही थियरी के ऊपर डेवलप हुई हुई हों, ताकि बच्चे आहिस्ते आहिस्ते उसमें नॉलेज बिल्डिंग करते जाएं और जब उस किताब का या उस टॉपिक का मुश्किल वर्जन आए तो बच्चे उसे आराम से पढ़ सकें, ना सिर्फ पढ़ सकें बल्कि उसे समझ सकें। सो uh, ये जो है इंगेजिंग Reading-Aloud एक्सपीरियंस है, इससे बच्चों के डेफिनेटली नॉलेज बिल्डिंग होती है। जब बच्चे किताबें पढ़ रहे होते हैं और वो किताबें कंपेटेबल हों, बच्चों की कल्चर से रिलेटेड हों, तो डेफिनेटली उनकी अंडरस्टैंडिंग तब भी बढ़ जाती है। आज जब हम उर्दू की, अंग्रेज़ी की या सूबों की या इलाकों की या मज़ाहिब की किताबें लेकर आते हैं, उनकी कहानियाँ सिखाते हैं, बताते हैं और वो बच्चों से रिलेट होती हों, तो डेफिनेटली बच्चों को उनको समझना आसान है, उसमें उनका इंटरेस्ट ज़्यादा होता है। आ, ऐसे टॉपिक में जब हम आ, किताबें लेकर आते हैं तो हमें ये देखना चाहिए कि हमारी क्लास में किस किस्म के स्टूडेंट्स मौजूद हैं, वो कहाँ कहाँ से आए हैं, वो किन किन इलाकों से हैं, वो उनका क्या बैकग्राउंड है। तो डेफिनेटली उनका अपना नॉलेज और उनकी अपनी डिस्कशन आपकी Read-Aloud एक्टिविटी में बड़ा ज़बरदस्त किस्म की इंफॉर्मेशन ऐड ऑन कर देती है। जब हम किताबों को डिस्कस करते हैं मुख्तलिफ कल्चर से, अक्रॉस द कल्चर से, आ, तो बच्चे जो हैं उसके ऊपर, कहानियों के ऊपर डेफिनेटली रिफ्लेक्ट करते हैं, सजेशन देते हैं और आ, ये सारी चीज़ें ना सिर्फ उन्हें प्री स्कूल में हेल्प आउट करती हैं, बल्कि जब उनका मेन स्ट्रीम स्कूलिंग शुरू होती है ग्रेड वन से आगे और अपने प्राइमरी, एलिमेंट्री और सेकेंडरी स्कूल्स तक वो जाते हैं, तो ये तमाम चीज़ें उन पे इफ़ेक्ट करती हैं, उनकी रीडिंग पे, उनकी कॉम्प्रीहेंशन के ऊपर और उनकी क्रिटिकल थिंकिंग के ऊपर।